Hello student, how are you? Hope you will be fine. So student, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RAJARSHEE CLASSES में। तो आज हम देखने वाले हैं फोर्थ स्टैंडर्ड ईवीएस का chapter number 8 reaching grandmother's house, इसका पार्ट 1 ले रहे हैं। ओके, तो इसके पहले जो है हमने, अ, सिक्स लेसन से जो है ओमाना की जो है एक जर्नी, अ, देखी है। हम्म, सिक्स लेसन में हमने देखा कि वो कैसे बैठती है ट्रेन में अहमदाबाद से, और फिर, अ, सेवन्थ लेसन में हमने देखा, हम्म, कि, अ, उसके जर्नी में, हाँ, अ, मतलब उसने क्या-क्या देखा, हाँ, विंडो से, वो हमने, अ, देखा। और आज जो है हम इसमें, अ, आगे का जो है पढ़ने वाले हैं। ओके, तो, अ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आपको इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। बेल बटन होती है उसे भी आपको क्लिक करना है, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते जाएँगे। Okay, so let's we start the lesson reaching grandmother's house. हम्म, तो लास्ट लेसन में हमने देखा था कि वो जो है अपने, अ, अम्मुमा के गांव जो है पहुंच चुकी है। ओके, तो अब जो है हम, हम्म, आगे देखेंगे। ठीक है, 17 मई नाइट, हम्म, ये जो है 17 मई के नाइट है, 11:30 हो रहे हैं यहाँ पे, देख रहे हो आप यहाँ पे। So next, okay, after our long train journey we reach Kottayam in the night. तो, uh, Valiyamma's house was not far uh, from the station and we had to take two auto rickshaws to get there. Hmm, तो उसकी जो वलियम्मा जो है, हाँ, उसका, अ, घर जो है वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था, तो इसलिए उन्होंने स्टेशन से टू ऑटो रिक्शाज लिए और उस, उस पे जो है वो उनके घर में पहुँचे। By then I was very sleepy and did not even wait to eat anything. और जब वो, वो पहुँचे वहाँ पर, हम्म, तो वो इतना थक चुके थे, ए, कि, अ, नहा लिया और जो है बाद में वो सो गई। I thought I had just fallen asleep when Amma woke up me again. Okay, तो वो जो है मतलब सो गई थी, तब उसके अम्मा ने उसे उठा दिया। ठीक है, नेक्स्ट वी गॉट रेडी, हाँ, took our luggage and went to the bus stand. और, अ, ये जो है फिर, अ, फिर से रेडी हो गए, पूरा अपना लगेज वगैरह ले लिया और बस स्टैंड की तरफ चले गए। हम्म, क्योंकि उनको जो है, अ, उसके अम्मुमा के घर में जाना था। Okay, so Valliamma family also came with us. और ये जब ट्रेन से वलियम्मा के घर गए थे तो वलियम्मा की फैमिली भी जो है उनके साथ में वहाँ पे आने के लिए रेडी हो गई। So we were ten people and had a lot of luggage too. अब ये सब मिलके कितने लोग हो गए? टेन पीपल हो गए। हाँ, और उनके पास में लगेज भी बहुत था, सामान भी बहुत सारा हो गया। So the bus conductor came and Appa bought ticket for all of us. तो बस कंडक्टर उधर से आए और जो है आ, उन्होंने अप्पा ने जो है टिकट निकाले हाँ सबके। So we manage to get seat और आ, ये सब लोग जो है सीट पकड़ने में लग गए। So as it went along the bus got very crowded. तो जैसे वो धीरे धीरे आगे गए, बस आगे गई तो बस जो है बहुत ज़्यादा लोगों से भर गई। So people were sharing the seat और इसलिए जो है पीपल एक में को जो है जगह दे रहे थे और सीट दे रहे थे। So we also had to share our seat और इसने भी जो है उमा नामिन ने भी जो है अपनी सीट को शेयर किया। After a long ride the bus reach the last stop. Long journey के बाद में जो है बस कहाँ पर पहुँची? स्टॉप पे पहुँची। So I was happy to get up. वो जो है बहुत खुश हो गई बाहर आने के लिए। So my legs were stiff, लेकिन उसके uh, उसको जो है आगे नहीं जा पा रही थी वो, uh, क्योंकि I could hardly stand, क्योंकि बहुत भीड़ की वजह से जो है वो वहाँ पे भीड़ में जो है खड़ी थी। Okay, so I thought that we had finally reach Ammumma's village. तो उसको लगा कि वो अम्मुमा के विलेज में पहुँच चुकी है, but no, our travel had not ended yet. लेकिन नहीं, उनका जो ट्रैवल है अभी भी एंड नहीं हुआ है। The bus had dropped us by the water side. बस ने जो है उनको कहाँ पे छोड़ा? एक नदी थी उसके पास में। Look, Amma pointed across the water. अम्मा ने जो है वाटर की तरफ इशारा करके कहा कि देखो, that is where we have to go, but how will we get there, I wondered. तो इसके बाद में हमको इससे मतलब इस नदी में से जाना है, ये उन्होंने बताया। But how will we get there, लेकिन हम कैसे जाएँगे? तो ये जो है उसे वंडर लग रहा था। Okay, just then I saw a boat coming. और तभी जो है एक बोट जो है वहाँ पे आ गई। ये दिख रहा है आपको नीचे, हाँ, ये बोट है। हाँ, तो उतने में एक boat I. So there is the ferry.
तो ये जो है आ, ये बोट थी। Okay, Amma said immediately a big crowd of a people started getting up. और थोड़ी देर बाद ही जो है बहुत सारा बहुत सारे लोग जो है वो वहाँ से उतरने लगे। So school children, men, women, all with their own pockets and luggage. तो उसमें से कौन कौन उतरने लगा था? स्कूल चिल्ड्रेंस थे, मेन थे, वुमन थे, and all of their pockets and luggage. उनके सबके पास में उनके कुछ ना कुछ सामान थे। So Amma explain that the ferry was used by people to cross the water and reach the other side. तो ये जो फेरी है, हाँ, ये जो बोट है वो किस लिए यूज होती है? पीपल को एक किनारे से दूसरे किनारे पे छोड़ने के लिए। Okay, so as soon as the ferry got empty, as soon as the ferry got empty, the big rush started from our side. तो जैसे ही जो है फेरी पूरी खाली हो गई तो जाने के लिए लोग जो है फिर भीड़ करने लगे, रश करने लगे। हाँ, so everyone had to pay the fare because before getting off. और सब लोग जो है वो जो बोट है उसकी टिकट निकालने में लग गए। Very soon the ferry was full. और थोड़ी देर बाद ही जो है ये फेरी जो है वो फुल हो गई। It started up again, और वो शुरू हो गई। I manage to get a place to stand along the railing. तो उसने जो है अपनी सीट कहाँ पर अरेंज की? यहाँ ये जो दिख रहा है आपको, अ, मतलब स्टैंड जो है पकड़ने का, वह उसके पास में। I saw the rippling of the still water as the ferry moved. उसने देखा कि ये जो फेरी है, हाँ, वो रिपलिंग हो रही है, मतलब हिल, हिलते रहती है बोट, और जो है आगे जाती है। So it was moving smoothly on the water, और वो जो है स्मूथली मूव हो रही थी वाटर पे। So there were rows of coconut trees on the bank of the river. उसने देखा कि आजू बाजू में जो है कोकोनट ट्रीज के जो है, जो कोकोनट ट्रीज की लाइन की लाइनों से जो है दिख रही थी रिवर के बैंक में, मतलब किनारे पे। एज वी मूव स्विफ्टली, और वो लोग जो है तेजी से आगे बढ़ रहे थे। I could would see people, उसने देखा कि लोग जो है फिशिंग कर रहे हैं, वॉशिंग कर रहे हैं, bathing and working along the banks, और जो है कुछ लोग काम कर रहे हैं रिवर के पास में। ओके, तो नेक्स्ट जो है, just before the sun disappeared in the water the ferry reach the island and stopped. तो जैसे ही uh, मतलब सन डिसअपियर्ड, मतलब uh, धूप कम हो गई, हम्म, तो फेरी जो है वो अपने लास्ट स्टॉप पे पहुँच गई। So it was time for us to get off, और ये जो टाइम है उनको वहाँ से उतरना था, ठीक है। So at last we reach Ammumma's place, और आखिरी में जो है वो कहाँ पर पहुँचे? अमुम्मा के प्लेस पे, हम्म, अमुम्मा के घर में पहुँचे। So what a long and interesting journey it has been. ये इतनी इंटरेस्टिंग जर्नी थी उसकी और बहुत ही लॉन्ग जर्नी थी। Okay, so here is given some questions. Omana travelling by different kinds of a transport after she got down from the train. Can you remember what this were? तो ओमाना जो after getting down from the train, Omana travelled first by the auto rickshaw. First जो है वो किसमें बैठे? ऑटो रिक्शा में। Then और उसके बाद में जो है वो कहाँ पर बैठे? Then by the bus, उसके बाद में बस में बैठे, ठीक है। Next and finally by the boat, फिर फाइनली जो है बोट में बैठे। ओके, तो इस तरह से जो है ओमाना ने ट्रैवल ट्रैवल किया after getting down from train. Okay, train से निकलने के बाद में। Next, on which vehicles have you travelled? आप लोग कौन से कौन से व्हीकल्स पे ट्रैवल किया है आपने? हाँ, तो यहाँ पर लिखना है, आपने जितने भी व्हीकल्स में ट्रैवल किया होगा वो लिखना है। जैसे मैंने ऑटो रिक्शा में भी किया है, then मैंने ट्रेन में भी किया है, then मैंने जो है बस में भी किया है, और एयरप्लेन पे भी किया है, और तो इस तरह से आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। So which ride did you enjoy the most and why? कौन सी राइड, मतलब जिस किस पे राइड करना आपको बहुत अच्छा लगा, हाँ, तो वो यहाँ पर लिखना है। हम्म, आ, जैसे कि आ, अगर मैं मेरे बारे में बताऊँ तो मुझे एरोप्लेन में बैठना बहुत अच्छा लगा। ओके, सो वो राइड मुझे बहुत पसंद आई, हम्म, क्योंकि हम लोग आसमान में जो है आस ट्रैवल कर रहे थे। Okay, so Omana left Ahmedabad on sixteen में। ओमाना ने सिक्सटीन में को जो है अहमदाबाद से वो निकले थे। So how many hours did it take for her to reach Ammumma's place? कितना टाइम लिया उन्होंने अमुम्मा के घर तक पहुंचने में? आ, तो सिक्सटीन में एट इलेवन थर्टी फाइव को वो निकले थे अहमदाबाद से। So total time around वो two days and eight hours उनको लगे। हुँ? कितना टाइम लगा उनको? Two days and eight hour, two days and eight hour जो है उनको पूरा आ, आ, वक्त लगा अमूमा के घर में पहुंचने को। Have you ever been on a long journey? क्या आपने कभी ऐसी लॉन्ग जर्नी की है? So where did you go, और कहाँ गए थे? सो, मैं अपने बारे में बताऊँ तो मैंने जो है चेन्नई में एक चेन्नई में लॉन्ग जर्नी की थी, चेन्नई जाने के लिए। ओके, सो आपको अपना लिखना है। Name the different kinds of a transport that you use during the journey. और आपने कौन से कौन से ट्रांसपोर्ट का यूज़ किया था जब आप मतलब कोई लॉन्ग जर्नी को गए थे? हाँ, तो यहाँ पे आप, आपको लिखना है अपने बारे में। ओके, जो भी आपने ट्रांसपोर्ट का यूज़ किया है वो लिखना है, ठीक है। Next, how long did you journey take, your journey take, कितनी लॉन्ग जर्नी थी आपकी, हम्म, वो भी आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। Next, Omana's Appa bought ticket for the train and the bus. Can you think of other means of a transport for which we need to buy tickets? ऐसी कोई दूसरे मतलब थिंग्स है जहाँ पे हम जो है टिकट निकालते हैं, जैसे कि ओमाना के पप्पा ने जो है ट्रेन में बस में टिकट निकाले थे, है ना। वैसे ही ऐसे कोई अदर प्लेसेस है जहाँ पे हमको टिकट निकालना पड़ता है, तो ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं। हैं the means of a transport for which we need to buy tickets are aeroplane है, शिप है, वहाँ पे हमको टिकट निकालना पड़ता है। Okay, sometimes we need to buy ticket to enter a place. Can you think of such places? तो कभी-कभी हमको जो है कुछ जगह पर जा, अंदर जाने के लिए जो है टिकट निकालने पड़ते हैं, है ना। तो ऐसे कौन से प्लेसेस है आप सोचते हो? तो वो है जैसे कि वाटर पार्क है, हाँ, और नेक्स्ट जो है पार्क है, हाँ, और विजिटिंग प्लेसेस है, हाँ, रेलवे स्टेशंस है, सर्कस है, म्यूजियम्स है, ये सभी प्लेसेस पे जो है हमको टिकट निकालने पड़ते हैं। Okay, look at this picture of a railway ticket, find the following information on the ticket and and circle them with different colours and discuss. Okay, तो यहाँ पे जो है एक टिकट दी हुई है ट्रेन की। ओके, इसकी, इसको अच्छे से रीड करना है हमको और इसकी इंफॉर्मेशन जो है यहाँ पर भरनी है। द ट्रेन नंबर, इस ट्रेन का नंबर कहाँ पर दिया है? तो यहाँ पे दिया है। हाँ, ट्रेन नंबर यहाँ पर दिया हुआ है nine zero Three seven okay the date of the start of the journey इनकी जर्नी कब शुरू हुई थी? Twenty four twelve two thousand six date लिखी है वहाँ पे twenty four twelve two thousand six okay तो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या दी है? The berth and the coach number berth number and coach number वो कहाँ पर दिया हुआ है? यहाँ पे दिया हुआ है ओके हाँ तो बर्थ नंबर है twenty twenty one twenty two and twenty three ऐसे दिया हुआ है हाँ। और ट्वेंटी टू में कौन बैठने वाला है, उसकी आयु क्या है वो भी जो यहाँ पे दी हुई है हाँ। और ट्वेंटी थ्री में कौन बैठने वाला है, उनकी आयु क्या है, वो दिया है मतलब एज बताई है उनकी, थर्टी सेवन है हाँ। और ट्वेंटी टू में कौन बैठ रहा है तो उसकी भी एज दी है सेवन ईयर, ओके। तो इस तरह से the fair, the इनको टिकट कितना लगा, मतलब पैसे कितने लगे, तो यहाँ पर दिया है two five seven eight, two five seven eight, okay. ये जो है इनका टिकट है, हाँ, और the distance, कितना डिस्टेंस वो ट्रैवल करने वाले हैं, तो डिस्टेंस कहाँ पे दिया है, ये दिख रहा है सिक्स फोर्टी थ्री, ओके। तो इस तरह से जो है इंफॉर्मेशन ये इस टिकट में दी हुई है, okay. Next, write what other information you can find out from the ticket. अब दूसरी कौन सी इंफॉर्मेशन है जो आपको इस टिकट में मिल रही है, हम्म, तो uh, कौन सी इंफॉर्मेशन मिल रही है, यहाँ पे जो दिख रहा है कहाँ से ट्रेन निकल रही है, हाँ, और कहाँ पे जा रही है, हाँ, बांद्रा टर्मिनल टू रतलाम, यहाँ जंक्शन दिया हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे आ, क्या दिया है, एज दिया हुआ है, हाँ, यहाँ पे, और मतलब वयस्क कितने हैं, हाँ, एडल्ट कितने हैं और चाइल्ड कितने हैं, वो जो है ऊपरी इंफॉर्मेशन में दिया हुआ है। तो इस तरह से बहुत सारी इंफॉर्मेशन इस टिकट में दी हुई है, okay. Next, a railway time table given detailed about the route of every train. तो रेलवे जो है हमेशा एक टाइम टेबल बनाता है, ओके, और उसमें डिटेल जो है हमारा रूट लिखा हुआ होता है। तो the stations along the route, what time the train will reach and leaves each station. उस टाइम टेबल में क्या लिखा रहता है कि स्टेशन जो है वहाँ से का टाइम और फिर what time the train will reach, मतलब कितने कौन से टाइम पे जो है ट्रेन वहाँ पर रुकने वाली है और वहाँ से निकलने वाली है। तो वो जो है रीचिंग टाइम और लीव टाइम जो है वो बताया जाता है इस टाइम टेबल में, और द डिस्टेंस कवर्ड, कितना डिस्टेंस कवर्ड करने वाले हो वो भी जो है उसमें लिखा होता है। We can buy a railway time table from a railway station. हम जो अगर हमको चाहिए है तो हम रेलवे का टाइम टेबल रेलवे स्टेशन से खरीद सकते हैं। Okay, some portions of the timetable for the route of the train on which Omana's travelling are given. तो यहाँ पे जो है ओमाना का ट्रैवलिंग जो भी रूट था, हाँ, उसका टाइम टेबल दिया हुआ है। Look carefully and it and answer the following question. और ये इसको केयरफुली देखना है हमें और उसका आ, कुछ क्वेश्चंस दिए हैं वो भरने हैं। ओके, तो circle the names of all the station in the table that are mention in Omana's diary. First question क्या है कि हमको क्या करना है, ओमाना ने अपने डायरी में जितने भी स्टेशन के नाम लिखे हैं जहाँ जहाँ से वो गई, तो वो हमको यहाँ पर बताना है। तो हमको ये सिक्स लेसन से जो है जितने भी मतलब प्लेसेस के नाम आए हैं वो लिखने हैं, सिक्स में, सेवन में, सेवन्थ लेसन में भी। तो कौन से कौन से आए हैं यहाँ पर, वो गांधी धाम से निकले, देन अहमदाबाद होके फिर जो है वलसाड पर आए, वलसाड से फिर मडगांव और मडगांव और कोझिकोड भी दिया हुआ है उसमें, और कोट्टयम, इतने सब नाम जो है उसके डायरी में आए हुए हैं। ओके, तो next, from which station did the train start? कौन से स्टेशन से जो है ट्रेन स्टार्ट हुई थी? तो ये है गांधी बाग, गांधी धाम। ओके, इस स्टेशन से ट्रेन जो है स्टार्ट हुई थी। तो यहाँ पे क्या आएगा? Gandhi Dham, Gandhi Dham. Okay, next, how many minutes did the train stop at Ahmedabad station? Ahmedabad station पे जो है ट्रेन कितने मिनट रुकी? So twenty minute. Okay, time table में दिया हुआ है। Next, on which day of the journey did the train reach Madgaon? तो आ, उसके जर्नी में जो है आ, वो मडगांव कब पहुंची? तो सेकंड डे को जो है वो मडगांव पहुंची। Okay, second day. Next, Sunil and Ann got off of Kozhikode station. Sunil और एन जो है, हाँ, जो अहमदाबाद से बैठे थे वो कोझिकोड स्टेशन पे जो है उतर गए। So Omana got off at Kottayam station, और ओमाना वहाँ से आगे फिर कोट्टयम स्टेशन पे जो है वो नीचे उतरे। So how many hours does the train take to reach Kottayam from Kozhikode? तो उनको जो है कोट्टयम से कोझिकोड का जो डिस्टेंस है वो कितना ये जाना पड़ा? तो वो है कोट्टियाम फ्रॉम कोझिकोड तक का जो डिस्टेंस है उनको सिक्स आवर लगे हैं उसको कवर करने के लिए हाँ six hour okay so what is the distance that the train travel over the whole route तो पूरा जो उनका जर्नी है अहमदाबाद से लेके तो नागरकोइल तक गांधी धाम से नागरकोइल तक जो वो उन्होंने डिस्टेंस ट्रैवल किया है तो उनको कितना किलोमीटर का जो डिस्टेंस उन्होंने कवर किया है तो कितना है? Two thousand six hundred and forty nine kilometre का जो है डिस्टेंस उन्होंने कवर किया है। Okay next how many kilometres did Omana travel by train तो ओमाना जो है टोटल मतलब ट्रेन में जो है सफ़र जितना भी किया है वो वो बताना है हमको भी। तो उन्होंने ट्रेन में कितना वक्त जो है ट्रैवल किया? So two thousand four hundred and eighteen kilometre minus three zero one kilometre okay तो इज इक्वल टू कितना निकल रहा है? टू वन वन सेवन इतना जो है डिस्टेंस उन्होंने सिर्फ ट्रेन में ट्रैवल किया two thousand one one hundred and seventeen kilometre okay उसके बाद में जो है उसने आ, बस से किया है बस से फिर आ, वो जो रिवर थी उसमें से किया है तो वो सब मिला के जो है वो कितना हो रहा है? Two thousand four hundred and forty nine kilometre हो रहा है ओके और आ, सिर्फ ट्रेन का जो है तो सफ़र उसने two thousand one hundred and seventeen kilometre का किया है okay would you like to keep a diary take a notebook or a diary every day for a week write about what you did क्या आप भी डायरी यूज़ करते हो? तो अगर नहीं करते हो तो नोटबुक या डायरी जो है रोज़ लिखना चाहिए okay so every day for a week write about what you do did okay तो एवरी डे जो है अपने दिन भर में क्या किया वो जो है उसमें आपको लिखना है। Also write your thoughts and feeling आपको क्या लगता है दिन भर में आपने क्या क्या फील किया वो सब जो बातें हैं उसमें हमें डायरी में लिखनी है। Share your diary with your friends और अपने फ्रेंड्स को भी डायरी जो है शेयर कर सकते हो। ओके तो यहाँ पे जो है ओमाना की जर्नी ख़त्म हो रही है और नेक्स्ट लेसन में हम दूसरे सब्जेक्ट पे बात करेंगे। तो अगर आपको ये लेसन समझ में आया है और अच्छा लगा है मेरी टीचिंग तो आपको जो है इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है और जो है बेल बटन पर भी क्लिक करना है जिससे आपको सारे नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाएंगे। Okay so thank you for watching this video have a nice day.